हेलो डियर फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पटवारा, जो कि नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम होने वाला है। तो काफ़ी सारे बच्चे प्रिपरेशन करते हैं, बहुत टाइम से इसके रिलेटेड वो प्रिपरेशन करते आ रहे हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ जनरल चीज़ें बताऊँगा आज कि जो हमने पास्ट एक्सपीरियंस से सीखा है कि बहुत सारे बच्चों को लगता है कि सिलेबस काफ़ी कम है तो वो बहुत कम पढ़ते हैं। तो ऐसा ऐसी गलती नहीं करना। सिलेबस जिसका जिस भी एग्ज़ाम का सिलेबस कम दिखता है तो उसका पेपर भी काफ़ी अच्छा आता है। ये या, ये चीज़ें याद रख लेना। हमने देखा कि एफए का जो सिलेबस था काफ़ी वास्ट था, लेकिन फिर भी जो पेपर था उत, उतना उतने लेवल का नहीं था। काफ़ी एमसीक्यूज़ गलत भी थे और फिर जो है काफ़ी एमसीक्यूज़ जो है सिलेबस से मतलब बेसिक जनरल एमसीक्यूज़ थे। तो वो चीज़ें आपको देखी। या क्लास फोर्थ का एग्ज़ाम था दो तीन साल पहले जो हुआ था, उसका सिलेबस ऐसे ही था, बहुत कम था, लेकिन फिर आपने एग्ज़ाम में देखा कि बहुत ज़्यादा टफ पेपर था। तो यहाँ पर भी सेम सिचुएशन होने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि सिलेबस बहुत कम लगता है, लेकिन जब सिलेबस बहुत कम है तो पॉसिबिलिटी होती है कि एग्ज़ाम जो है जो एम सी क्यूज़ हैं अच्छे लेवल के आने की पॉसिबिलिटी है। तो यहाँ पर पेपर जितना अच्छा आएगा, जितना टफ आएगा, उन्हीं बच्चों को फ़ायदा मिलता है जिन्होंने अच्छे तरीके से पढ़ा होता है। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर सबसे पहला जो टॉपिक है वो है general knowledge and current affairs. अब दोस्तों ये जो टॉपिक्स हैं, पाँच छः टॉपिक्स, ऑलमोस्ट 95% बच्चे जो हैं उन्होंने ये ऑलमोस्ट 20-25 बार पढ़ लिया होगा। ये सारे के सारे topics, current affairs, science and technology हैं, ये भी आपने पढ़ लिया होगा। इसमें सिर्फ आपको ऐड करना है जो लेटेस्ट हुआ है, कोई इन्वेंशन हुई है तो वो आपको ऐड करनी है, या कोई लेटेस्ट बन गया है कुछ तो वो आपको ऐड करना है, बाकी तो सेम ही रहता है। एनवायरनमेंट, इकोलॉजी एंड बायोडाइवर्सिटी, इसके रिलेटेड ऑलरेडी मैंने ऑलमोस्ट छः सात वीडियोस इसी चैनल पे डाले हैं, प्लेलिस्ट बना हुआ है, तो वहाँ पर आप एमसीक्यूज कवर कर सकते हैं इसके। इंडियन नेशनल मूवमेंट, यहाँ पर मैंने दो चार वीडियोस इसी इसी चैनल पे डाले हैं, वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। काफ़ी एमसीक्यूज़ हैं वहाँ पर, लगभग चालीस पचास एमसीक्यूज़ हैं जो कि हमेशा एग्जाम में आते हैं। तो अगर आपने थ्योरी कवर कर ली है तो आपको सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यूज़ पे फोकस करना है अब, क्योंकि आपने, मुझे पता है आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ एक डायरेक्शन की ज़रूरत है, आपको सिर्फ प्रॉपर प्लानिंग की ज़रूरत है। आप एमसीक्यूज़ पे फोकस करोगे और आपने थ्योरी ऑलरेडी पढ़ी है तो अब आपको सिर्फ और सिर्फ एक प्रैक्टिस और एक Best Strategy के साथ जाना पड़ेगा एग्जाम में। और ये जो political and physical division of world and India है, ये भी आपने पढ़ लिया है, इसके भी एमसीक्यूज़ आपको मिलेंगे। इंडियन इकोनॉमी के एमसीक्यूज़ हैं, इंडियन कल्चर एंड हेरिटेज। अब यहाँ पर बच्चे क्या है, इंडियन कल्चर एंड हेरिटेज जो है बहुत ही ज़्यादा पढ़ते हैं, हद से ज़्यादा, हज़ारों चीज़ें याद रखते हैं, लेकिन आपको उतना ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। जब उस तरह का क्वेश्चन आएगा तब तो वो छूट ही जाता है हर एक से, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पर ये इंडियन आर्ट Sorry Indian art and culture है, ये एक बुक है बहुत ही बड़ी यूपीएससी का है, तो आपको उस लेवल तक नहीं जाना है। इसको पढ़ने के लिए कम से कम तीस दिन का टाइम चाहिए, इतना ज़्यादा है इंडियन आर्ट एंड कल्चर। तो आपको बेसिक, क्योंकि एग्ज़ाम जो है नॉर्मल एग्ज़ाम होता है, तो आपको भी है बेसिक के साथ चलना चाहिए। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वही कवर करने, जो लेंथी हैं, जो है नहीं, जो एग्ज़ाम में पूछा नहीं जाएगा, उसको आपको इस बार लीव करना है। तो ये है Best Strategy. बाकी ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन आपने देखा है, मैंने ऑलरेडी वीडियो डाला है, तो उस पर भी आपको बहुत सारा बहुत सारे हेल्प हो जाएगा। डेमोग्राफी है, ये सारे के सारे ये सारे के सारे चीज़ें, इनके सभी के सभी एमसीक्यूज आपको इसी चैनल पे मिलेंगे, आप वो देख लेना। पहले अपना जो आपका मटेरियल है उस पर फोकस करना, उसके बाद आप ये सारे के सारे वीडियोस हम हमारे चैनल पे देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो है general knowledge with special reference to Jammu and Kashmir UT. अब इस बार ये जो है ये जो है छब्बीस मार्क्स एक स्प्रेट दिया है उन्होंने। पिछली बार देखा तो जीके में ही ऐड था, लेकिन यहाँ पर स्प्रेट है, तो यहाँ पर आपका फोकस जो है इस पे पाँच छः दिन देने पड़ेंगे आपको, क्योंकि यहाँ पे twenty five twenty four marks हैं, तो आपको जो है कश्मीर की, जम्मू एंड पर्टिकुलरली कश्मीर की जो हिस्ट्री है, सबसे ज़्यादा तो कश्मीर की हिस्ट्री से ही एमसीक्यूज पूछे जाते हैं, आपने खुद भी देखा होगा। तो लेकिन इस बार आपको जम्मू के साथ साथ कश्मीर की भी पढ़नी है, और जितना भी जो क्लाइमेट है, वेदर है, बाकी जो चीज़ें हैं, रिवर्स, लेक्स, ये सारे के सारे आपको ये डिटेल्ड कवर करना पड़ेगा, इस पर आपको फोकस करना पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके बाद जनरल इंग्लिश। अब दोस्तों जनरल इंग्लिश जो है बहुत सारे बच्चे यहाँ पर मिस्टेक करते हैं। अब दो गलतियाँ यहाँ पर बंदे करते हैं। सबसे पहले गलती है वो समझते हैं कि इंग्लिश हमें वहीं पर आएंगे, वहीं पर पढ़ेंगे, वहीं पर जो एमसीक्यू आएगा उसको देख के हम सॉल्व करेंगे, लेकिन ऐसा फिर नहीं होता है। यहाँ पर पॉसिबिलिटी होती है कि अगर आप विदाउट प्रिपरेशन जाओगे, आपके इंग्लिश में कम से कम छब्बीस में से बारह बारह मार्क्स आपके गलत होने की पॉसिबिलिटी, बारह मार्क्स ही आप ठीक करोगे अगर आप विदाउट प्रिपरेशन जाओगे। लेकिन इसलिए आपको प्रिपेयर करना है इस बार। बहुत सारे बच्चे मैंने देखे हैं जो जिनके इंग्लिश में बाकी तो उन्होंने बहुत अच्छा पेपर किया होता है, लेकिन जनरल इंग्लिश उनकी वीकनेस होती है, यहाँ पर वो बारह पंद्रह मार्क्स भी गलत कर लेते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पर इस बार आपके पास टाइम है अभी, आप इस पे फोकस करो। मुझे लगता है सबसे पहले आपको जनरल इंग्लिश ही उठाना है इस बार। आपको जीके आपने हज़ार बार पढ़ा है, चाहे वो जम्मू कश्मीर की जीके हो या जनरल जीके हो, तो आपने वो हज़ार बार पढ़ा है, लेकिन फिर भी आपको उतना ही आता है वहाँ पर। आ, लेकिन इस बार आपको strategy चेंज करनी है, आपको जो है बाकी पोर्शन सबसे मजबूत करने हैं। उसमें सबसे पहले है, पहला जो है वो है जनरल इंग्लिश। इसमें जितना आप फोकस करोगे कि ट्वेंटी फोर मार्क्स है, अगर आप मेहनत कर करके जाओगे, कम से कम अगर आपके ट्वेंटी टू आएंगे तो ये बहुत ही बड़ा स्कोर है, या ट्वेंटी ही आ जाएंगे तो बहुत ही बड़ा स्कोर है। तो इस बार आपको इंग्लिश पे बहुत ही ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। ओके, तो नेक्स्ट हम देखते हैं क्या सिलेबस में है।
तो नेक्स्ट नेक्स्ट है दोस्तों नॉलेज ऑफ कंप्यूटर। अब सिंपल 18 मार्क्स हैं, काफ़ी ज़्यादा हैं, 18 मार्क्स बहुत होते हैं तो, लेकिन जो सिलेबस है काफ़ी इजी लगता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, वही strategy जितना आपने पढ़ा है वही पढ़ना है और इन एडिशन आपको एम सी क्यूज़ पे फोकस करना पड़ेगा। आपको इसके रिलेटेड मैंने ऑलरेडी बुक बताई है जो कि अरिहंत की बुक आती है, मुझे नहीं लगता है उससे बाहर कभी एम सी क्यू आते हैं। ऑलमोस्ट 90% जो एम सी क्यूज़ हैं वो अरिहंत से ही आते हैं, अरिहंत बुक से ही आते हैं ऑलमोस्ट। तो उस पर भी अगर आपके पास उससे भी बेस्ट बुक है तो वो भी कवर कर सकते हैं आप। तो एम सी क्यूज़ पे फोकस कर लेना। तो ये कुछ खास नहीं है, आपको ये आएगा तो इसमें कोई ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद ये वाला इंपॉर्टेंट है, मेंटल एबिलिटी एंड रीजनिंग। अब बहुत सारे बच्चों का ये पोर्शन बहुत ही वीक होता है, जीके स्ट्रांग, इंग्लिश स्ट्रांग, सब कुछ स्ट्रांग होने के बाद भी यहाँ पर उनके जो है 5, 8 या 10 मार्क्स कम पड़ते हैं। तो इस बार आपको क्या करना है, दो चीज़ें मैं बताऊंगा। एक तो आपको इंग्लिश स्ट्रांग करना है, इंग्लिश उस पर पहले पहला आप फोकस करोगे, और दूसरा जनरल एबिलिटी जो रीजनिंग है इस पर, इन दो चीज़ों को पहले आप फोकस करो, इस बार पहले पढ़ो इनको, ताकि फिर आपको टाइम नहीं मिलता है। तो ये चीज़ आप फोकस करो इन पर, तो आप इंशाल्लाह कामयाब हो जाओगे। यहाँ पर मैं अब बात बताऊंगा, यहाँ पर जो मेंटल एबिलिटी एंड रीजनिंग है इसमें लेटर सीरीज़ हैं, नंबर सीरीज़ हैं, coding, decoding, direction, statement, logical and mental reasoning. तो ये जितना जितना भी है, अगर आपके पास इसका मटेरियल नहीं है, आप समझ आप ट्राई करना चाहते हो, प्रैक्टिस करना चाहते हो, कि प्रैक्टिस के लिए आपको नंबर सीरीज़ के कम से कम 100-200 क्वेश्चन होने चाहिए, डायरेक्शन के 100-200 क्वेश्चन होने चाहिए। तो उनके प्रैक्टिस के लिए आप मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कर देना, मैं आपको एक पीडीएफ प्रोवाइड करा देता हूँ जहाँ पर आपको ये सभी चीज़ें जो है आपको मिलेंगे, बहुत ही वास्ट डिटेल्ड है वहाँ पर, बहुत सारे एमसीक्यूज आपको मिलेंगे वहाँ पर। आप उन या अगर आपको आर एस अग्रवाल की बुक है तो उस पर भी आप ट्राई कर सकते हो, वहाँ पर भी काफ़ी काफ़ी यानी काफ़ी ज़्यादा है ये डिटेल्ड डिटेल्ड एमसीक्यूज है वहाँ पर, तो ये वहाँ पर आप कवर कर सकते हैं। तो ये था सिलेबस दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching dear friends.